हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल में। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहे। आज का टॉपिक है ESP, electrostatic precipitator. दोस्तों, कोल का जब कंबस्चन होता है उससे एश पार्टिकल और फ्लू गैस बनते हैं। हेवी एश पार्टिकल है वो बॉटम में कलेक्ट होंगे, लेकिन लाइटर एश पार्टिकल है और फ्लू गैस है वो ईएसपी में आता है। तो ईएसपी में लाइटर एश पार्टिकल कलेक्ट होता है। ईएसपी में एचवीडीसी सप्लाई का यूज़ होता है, हाई वोल्टेज डीसी सप्लाई, जिसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक होता है नेगेटिव और एक पॉजिटिव। थिन वायर से जो एमिटिंग इलेक्ट्रोड बना है वो नेगेटिव चार्ज होता है और प्लेट से इसको कलेक्टिंग इलेक्ट्रोड और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड भी कहते हैं। नेगेटिव चार्ज पार्टिकल अट्रैक्ट्स होते हैं कलेक्टिव इलेक्ट्रोड के थ्रू। उसके बाद रेपिंग मैकेनिज्म से होपर में कलेक्ट होता है और वहाँ से जो एश कलेक्ट होता है वो ट्रांसपोर्टर के थ्रू कन्वेइंग होता है। दोस्तों, ये है माइक्रो कंट्रोलर बेस्ड पैनल। उसमें ऊपर चार एनालॉग मीटर लगे हैं, दो इनपुट के करंट और वोल्टेज मेजरमेंट के लिए और दो आउटपुट के, यानी ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर के बाद जो आउटपुट निकलेगा वहाँ से करंट और केवीए में जो केवी में वोल्टेज निकलेगा उसका ये यहाँ से मॉनिटर होता है। एनालॉग मीटर है। और ये है माइक्रो कंट्रोलर जो कि पूरे ईएसपी का कंडीशन मॉनिटरिंग करता है और वोल्टेज करंट मॉनिटर करके अनहेल्दी कंडीशन में वो ट्रिपिंग जनरेट करेगा। आइए देखते हैं पैनल के अंदर क्या है। दोस्तों, यहाँ से सप्लाई आता है, इनपुट सप्लाई 415 वोल्ट, और ये है स्विच फ्यूज यूनिट जहाँ से हम ऑन ऑफ कर सकते हैं फीडर को। उसके बाद है पावर कॉन्टेक्टर, और पावर कॉन्टेक्टर से सीधा जाएगा एक आउटपुट में और एक जाएगा थायरिस्टर में, जो वहाँ पे बैक टू बैक थायरिस्टर लगा हुआ है और आर और सी यानी रजिस्टर और कैपेसिटर भी लगा है प्रोटेक्शन, थायरिस्टर प्रोटेक्शन के लिए। और दोस्तों, ये जो अभी है ग्रीन कलर का वो है फायरिंग कार्ड, जो कि थायरिस्टर के फायरिंग में उसका यूज़ होता है। और यहाँ पे सारे फ्यूज़ लगे हैं, ऑक्सिलरी सप्लाई, वोल्ट मीटर और कंट्रोल सप्लाई के। दोस्तों, थायरिस्टर का यूज़ होता है इंटीग्रल साइकिल कंट्रोल के लिए, जो कि पावर सेविंग के लिए यूज़ होता है।
और ये सीटी है करंट मेजरमेंट के लिए। और यहाँ से जो सप्लाई निकलेगा वो सीधा जाएगा ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर में। यहाँ से जो सप्लाई निकलता है सीधा ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर में जाता है। अब देखते हैं ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर। दोस्तों जो ये है ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर है, इसका आउटपुट जाएगा सीधा इलेक्ट्रोड में। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आपको जल्दी से जल्दी वीडियो पहुंच सके।